Alright, alright, namaste ji. This is Manu again from Chartians and let's look at what markets did on Monday and what markets can do tomorrow. Okay, markets ने मंडे को क्या किया और मार्केट्स uh, कल क्या कर सकते हैं तुरंत देख लेते हैं। ओके, नाउ हमने एक लेवल बताया था आपको कि 17,800 से 850 के बीच में जब तक Nifty ये लेवल के ऊपर दो डेली कैंडल क्लोजिंग अगर इसके ऊपर नहीं देती है तब तक मार्केट का ट्रेंड सेल ऑन राइज ही रहेगा। और एग्जैक्टली अगर आप देखोगे तो फ्राइडे को हमने ये लेवल ड्रॉ किया था। हमने इनफैक्ट इतने सारे अलर्ट्स भी दिए थे कि देखो don't get carried away with this rally, ठीक है, ये जो हुई है don't get carried away with this rally, we can see some sell off from higher levels. And exactly वैसे ही हुआ, हमको एक हंड्रेड पॉइंट्स का फॉल देखने मिला Nifty में, you can say from 17,800 odd levels, and bank Nifty में भी एक अच्छा खासा फॉल देखने को मिला। ओके, क्योंकि ये भी देखो ये जो लेवल है यहाँ से जो इतने बार सपोर्ट करा था यहाँ से एक बार ब्रेकडाउन आया और यहाँ से एक बार अच्छा रिजेक्शन भी आया। तो ये जो लेवल है 41,600 ये एक अच्छा रेजिस्टेंस का काम किया, 650 एक्चुअली। हमने ये दोनों लेवल्स हमारे चार्ट्स पे ड्रॉ किए थे, एग्जैक्टली वहाँ से bank Nifty पलटा है। Okay, so it was a good day for us on Monday, no doubt we earned a good amount of money. Now let's see what can happen on Monday. Now बहुत जन कंफ्यूजन में कि यार bank Nifty बुलिश दिखा रहा है, Nifty बेरिश दिखा रहा है, करना है तो करना क्या है। ओके, सो let's see क्या करना चाहिए अभी हमको आने वाले दिनों में। ओके, now bank Nifty का क्लियर अगर आपको सिनेरियो देखना है तो bank Nifty अगर 42,000 के ऊपर निकले, मतलब ये जो लेवल है इसके ऊपर अगर निकले तो मतलब ये जो ट्रेंड डाउन ट्रेंड चल रहा था bank Nifty का ये खत्म हो जाएगा, करेक्ट? क्योंकि यहाँ पे एक लोअर लो लोअर हाइज बन रहे थे काइंड ऑफ, वो अब बंद हो जाएंगे, करेक्ट? ये जो आपको दिख रहा है यहाँ पे ये बनना बंद हो जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखोगे तो double bottom kind of formation है, लोअर लो लोअर हाई थोड़ा गलत हो जाएगा, बट यहाँ से एक डाउन ट्रेंड चल रहा था, अगर अगर इसके ऊपर प्रीवियस स्विंग हाई के ऊपर अगर निकल जाए bank Nifty then it's going to be a bullish, you know you can say we can get a good bullish move in bank Nifty. Okay, but similarly in the case of Nifty, Nifty के लिए थोड़ा बुलिशनेस मेरे हिसाब से 17,800 850 के ऊपर अगर Nifty गया तब ही मार्केट का ट्रेंड चेंज होगा, और एल्स हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ये जो है 17,250 ऑड लेवल्स ये बार ब्रेक होके 17,000 या 16,900 भी आ सकता है in the month of March, which is our expectation. Okay, वो हमारा व्यू कब चेंज होगा? जब 17,800 या 850 के ऊपर दो डेली कैंडल क्लोज मिल जाए, तब आप समझोगे कि 17,000 नहीं आने वाला है, फिर मार्केट सीधा 18,000 या 18,200 भी जा सकती है। ओके, फिलहाल के लिए ये एक लेवल आपको ध्यान में रखना है, which is what 17,800 to 850। ठीक है ना, चलो इंट्राडे की बात कर लेते हैं। इंट्राडे में अब क्या हो सकता है? इंट्राडे में हमारा एक्सपेक्टेशन है सिंपल, अगर अभी at the time of recording this video I think SGX Nifty you know when it was trading it is showing just 9 points positive, so I am expecting कि अपन फ्लैट खुलने वाले। ओके, तो अगर आप देखोगे तो Nifty में काफ़ी सारी गैप है भरने के लिए। अगर आप देखोगे तो ये एक बड़ा गैप है, 17,600 तक का गैप है। ये जो पूरा रीजन है 17,670 से लेकर 17,600, ये 70 पॉइंट्स का रीजन जो है ये पूरा गैप जोन का काम करता है। एंड इनफैक्ट यहाँ पे भी अगर आप देखोगे ये भी एक काफ़ी एक सपोर्ट का काम कर सकता है यहाँ पे।
अगर मैं इसको ये लेवल को ड्रॉ करूँ बराबर से यहाँ पे, क्योंकि देखो प्राइस कितने बार यहाँ से रिवर्स कर चुका है। ओके, सो 17,445 और एक और एक गैप है जो कभी भी you know अभी पता नहीं कि कब भर सकता है market, but these are gaps that you know Nifty is yet to be, uh, yet to fill, you can say. Okay, so what can happen tomorrow? Tomorrow it's just clear you have to be bullish if 17,800 crosses, or else wait for some bullish formation to happen over here. मतलब 17,600 या 17,585 के अराउंड अगर कुछ आपको बुलिश रिवर्सल दिख रहा है, then you can go for buying, और एल्स मेरे हिसाब से जब तक 17,800 ब्रेक नहीं होता तब तक आपको बुलिश होना नहीं है इस मार्केट में। इनफैक्ट हमने यहाँ पे, uh, कॉल सेल्स भी दिया था एंड वो कॉल सेल्स भी अच्छे प्रॉफिट में थे, although it was a very big, uh, patient test for many members in the group, but I hope you know every spread that we took ended in green. ठीक है, bank nifty का केस क्या है? Bank Nifty yes no doubt Nifty से ज़्यादा बुलिश है, बट bank nifty अगर आप देखोगे तो बहुत सारे रेजिस्टेंस है यहाँ पे। अगर आप देखोगे यहाँ पे ये पूरा रीजन 41,600 से 41,700, ये इनफैक्ट काफ़ी बड़ा रेजिस्टेंस का रीजन है। ओके, तो अगर मेरे को बुलिश होना है इस मार्केट में, nifty में स्पेसिफिकली बुलिश में तब होऊँगा अगर 41,600 ब्रेक होता है तो। नाउ सपोर्ट क्या रहेगा अपने, अ, bank nifty का, देख लेते हैं। bank nifty आली टाइम फ्रेम पे शिफ्ट करके देखते हैं कोई एक अच्छा सपोर्ट रीजन हमको मिल रहा है क्या। bank nifty में सपोर्ट रीजन देखो ये बन के आ रहा है, you can consider this as a good support region. ये एक्चुअली पूरा बड़ा सा एक जोन है, ठीक है। सो 41,200 आप पकड़ के चल सकते हो, could be a good intraday, uh, support region. Next support region क्या रहेगा? नेक्स्ट सपोर्ट रीजन यही रहेगा। ओके, देखो यहाँ से कितने बार प्राइस रिएक्ट कर चुका है, ठीक है। सो ये two regions would be the good support region. मतलब अगर समझो अगर मार्केट 41,170 मतलब 41,150 के नीचे अगर ट्रेड करना चालू करे फिर तो यार एक अच्छा बड़ा फॉल आ सकता है मार्केट में। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो बायर्स इतने टाइम से मार्केट ऊपर लेके जाने का कोशिश कर रहे हैं वो लोग यहाँ पे गिव अप कर देंगे, ठीक है। Because ये फाइनल अटेम्प्ट है बुल्स का कि 17,800 के ऊपर क्लोज कराने का, because इतने टाइम से market was in a bearish trend, ठीक है। So now buyers are trying to take the market up, but if market fails then we can see some good amount of fall in coming days as well. Alright, so Bank Nifty का ट्रेंड कब बुलिश होएगा? 42,000 के ऊपर। Nifty का ट्रेंड बुलिश होएगा 17,850 के ऊपर अगर दो डेली कैंडल क्लोज मिले तो। Okay, so that's about it for the market video. Hope you guys like this video. If you guys like this video, please hit that like button, share it with your friends. This is me, Manu, signing off. Take care and have a nice one. Bye.